Hello students, welcome back to Resonant Studies. मेरा नाम है कुशाग्रदीप चित्रांश, आप सभी का टीचर, दोस्त, भाई, बंधु, सखा, मेंटोर और साथी। और दोस्तों इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं biography of king emperor Vikramaditya, यानी सम्राट Vikramaditya Of Ujjain की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन उन लोगों के लिए जो नहीं जानते थे Vikramaditya थे तो थे कौन। तो भाई जिनको पता है उनके लिए ठीक है, जिनको नहीं पता है उनके लिए बता दूं, भाई Vikramaditya एंशिएंट इंडिया के वो रूलर थे जो फेमस थे अपनी काइंडनेस, अपनी bravery, अपने पेट्रोनेज ऑफ scholars के लिए। इनफैक्ट भाई इनका नाम सौ से ज्यादा यहां पर traditional tales में भी आता है, जिसमें से Baital Pachisi और singhasan battisi हमने मेनली देख और सुन रखे हैं टीवी शोज में, और इवन स्टोरीज भी हमने सुन रखी हैं। Vikramaditya की जो मेनली कैपिटल थी वो थी उज्जैन। कई जगहों पर भाई Vikramaditya को बताया गया है एज अ ग्लोबल किंग, यानी पूरे ग्लोब का राजा। तो भाई जानेंगे इन्हीं Vikramaditya के बारे में डिटेल्स में, लेकिन भाई उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो भाई अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, रिलेटिव से, किसी से शेयर करने में सोचना मत, जस्ट शेयर कर देना। तो दोस्तों वापस लौटते हैं स्टोरी की तरफ, और स्टोरी की तरफ वापस लौटते हुए मैं बहुत से लोगों का एक मिथ तोड़ देना चाहूंगा, एक उनका भ्रम तोड़ देना चाहूंगा, जिनको लगता था कि Vikramaditya was a mytho character, यानी कि एक माइथोलॉजिकल कैरेक्टर है instead of an historical character, right. So बस उनके लिए बता देना चाहूंगा कि Vikramaditya के नाम पे खुद का एक कैलेंडर अवेलेबल है जिसको कहते थे हम Vikrama Samvat कैलेंडर। और बस उस कैलेंडर के अकॉर्डिंग Vikramaditya का जो जन्म होता है वो आज से 2288 साल पहले होता है, यानी कि 2288 इयर्स बैक, कैलकुलेटिंग फ्रॉम 2021। अब दोस्तों स्टोरी में थोड़ा आगे बढ़ते हैं और हिस्ट्री में थोड़ा पीछे जाते हैं और थोड़ा सा जान लेते हैं Vikramaditya के फैमिली बैकग्राउंड के बारे में। यहां पर उज्जैन के पहले एम्परर थे नवोवाहन। उज्जैन भी कहना गलत होगा भाई, मालवगढ़ था उस समय। मालवगढ़ यानी कि आज का मालवा, जिसकी कैपिटल सिटी थी उज्जैनी उस वक्त की। तो उसके यहां पर एम्परर थे नभोवाहन, और नभोवाहन के बेटे थे गंधर्व सेन जो कि राजा थे। यहां पर गंधर्व सेन के तीन बच्चे थे। यहां पे सबसे पहले थे भरतहरि, दूसरे थे यहां पे मैनावती जो कि इनकी बेटी थी, और तीसरे और सबसे छोटे विक्रम सेन या फिर Vikramaditya. जानेंगे इस पूरी फैमिली के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स। दोस्तों जैसा कि पिछले स्लाइड में बताया था, मालवगढ़ किंगडम के सबसे पहले एम्परर थे यहाँ पर नभोवाहन। नभोवाहन के बेटे थे गंधर्व सेन। तो जैसे ही गंधर्व सेन को सिंहासन मिलता है तो मालवगढ़ किंगडम के ऊपर कांस्टेंट अटैक्स आते हैं, किसकी तरफ से? शका इन्वेडर्स से। और दोस्तों जिनको Shakas के बारे में नहीं पता उनको बता देता हूं, Shakas थे सेंट्रल इंडिया से आए इन्वेडर्स जो कि इंडिया में कॉन्स्टेंटली रेड कर रहे थे। तो बस होता क्या है, इनिशियली मालवगढ़ किंगडम जो होता है वो थोड़े बहुत अटैक्स तो फेस करने में कामयाब हो जाता है due to initial military advantages. But होता क्या है, over the period of time यहां पर Shakas जो होते हैं वो गंधर्व सेन के ऊपर भारी पड़ जाते हैं, और गंधर्व सेन को क्या करना पड़ता है, अपनी पूरी फैमिली के साथ यहां पर राजमहल यानी कि आपका जो रॉयल पैलेस है और अपने पूरे किंगडम को वेकेट करना पड़ता है। और ये चले जाते हैं भाई डेंस फॉरेस्ट में जो कि सिचुएटेड थे नियर मालवगढ़ किंगडम। हालांकि दोस्तों ऐसा नहीं था कि गंधर्व सेन ने यहां पर बिल्कुल भी अपनी लॉस्ट टेरिटरीज को वापस पाने की कोशिश नहीं करी थी, पर Shakas के हैवी रेजिस्टेंस के कारण वो हो गए थे फेल। तो इन्हीं फेलियर से परेशान होकर अपनी बढ़ती उम्र के कारण भी गंधर्व सेन यहां पर डिसाइड करते हैं कि भाई वो अपना जो सिंहासन है, अपना तख्त है, वो अपने बड़े बेटे भरतहरि को दे देंगे। और उसका प्राइम रीजन ये था कि भाई उन दिनों इंडिया में बड़े बेटे को ही सिंहासन देने का चलन हुआ करता था प्राइमरीली। अगर भाई कुछ डिसेबल्ड हो तो बात अलग है, नहीं तो ऐसे भाई बड़े बेटे को सिंहासन मिल जाता था। अब होता क्या है, आगे कहानी में एक छोटा सा ट्विस्ट और आता है। भाई भरतहरि यहां पर बहुत बहादुर राजा नहीं थे, ये बहुत ही डरपोक किस्म के एक राजा थे। तो भाई Shakas ने जब रेड किया, यहाँ पे इनके जंगलों में भी आ गए Shakas, ठीक है, वो समझ गए थे कि भाई अब कहाँ गए ये, जंगल में भाग कर गए। तो जंगल में भी Shakas जो थे वो पीछे पीछे पहुंच गए थे यहाँ पर रॉयल फैमिली के। अब होता क्या है भाई, वेव ऑफ टेरर बन जाती है भरतहरि के दिमाग में कि भाई मैं इनसे लड़ नहीं पाऊंगा, क्योंकि मेरे पिताजी भाई इतने बड़े राजा, मेरे दादाजी इतने बड़े सम्राट, बस कोई इनको डील नहीं कर पाया, तो बस मैं कैसे कर लूंगा। और ये क्या करते हैं भाई, ये वॉलंटरली अपना थ्रोन जो होता है, अपना तख्त होता है, उसको क्विट कर देते हैं और कहते हैं भाई कि मैं बनने जा रहा हूं साधु, अब तुम लोग देखो, मुझे इन शकों से नहीं लड़ना, मुझे डर लगता है यार इन शकों के खिलाफ। अब होता क्या भाई, अब बड़ा बेटा गया, उसके बाद बीच में आती थी मैनावती। मैनावती को टेक्निकली भाई सिंहासन दे नहीं सकते थे, तो आए कौन भाई, यहां पर आया फिर छोटा बेटा विक्रम सेन, जो कि एक्सीडेंटली कह लो या कैसे भी कह लो यहां पर बन जाता है राजा। और जब भरतहरि अपना सिंहासन अपने डर के कारण छोड़ देते हैं तो भाई किसी के पास कोई ऑप्शन भी नहीं रह जाता कि भाई गंधर्व सेन का बड़ा बेटा अब नहीं है तो भाई छोटे बेटे विक्रम सेन को राजा बना दो of Malwa government in exile. तो अब होता क्या है भाई, Vikramaditya इस तरह से एक्सीडेंटली राजा बनते हैं मालवा के। लेकिन भाई एक्सीडेंटली राजा बन सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भाई तुम हटाए नहीं जा सकते गद्दी से। तो Vikramaditya या फिर विक्रम सेन के सामने भाई बहुत बड़े चैलेंजेस थे और भी आगे जो कि आने वाले थे। भाई सबसे पहले मिनिस्टर्स और जनरल जो कि मालवा आर्मी के थे भाई, उन्होंने डिनाई कर दिया कि भाई मैं इस यंग लड़के, इस यंग किंग में मुझे कोई फेथ नहीं है कि भाई इतने बड़े बड़े जो कि शेर थे यहाँ पे, नभोवाहन थे, उसके बाद आपके गंधर्व सेन आए, वो नहीं हरा सके, भरतहरि जो कि इनसे उम्र में बहुत बड़े थे वो नहीं हरा सके शकों को, ये बच्चा क्या कर लेगा। जब गंधर्व सेन और भरतहरि राजा थे तो मिनिस्टर्स के सपोर्ट के कारण आर्मी का साइज था ये। अब जैसे ही मिनिस्टर्स और जनरल्स ने डिस्ट्रस्ट दिखाया अपने राजा में, वैसे ही Vikramaditya के पास आर्मी रह गई बॉस इतनी सी। अब भाई इतनी सी आर्मी में Vikramaditya को उज्जैन रिकैप्चर करना था, तो भाई करे तो करे कैसे। दोस्तों जरूरी नहीं था कि बचपन में हमें हर सब्जेक्ट में इंटरेस्ट हो, पर इंटरेस्ट होने के बावजूद चाहे आपको हो या ना हो, जबरदस्ती आपकी गर्दन पे चाकू रख के, तलवार रख के, चाहे जो कंडीशन समझ लो, आपको जबरदस्ती या मर्जी से हिस्ट्री पढ़नी पड़ गई होगी। तो भाई जब हिस्ट्री पढ़ी होगी तो उसमें वर्ल्ड वॉर टू की हिस्ट्री ना पढ़ी हो ऐसा इंपॉसिबल है। और भाई जिन्होंने वर्ल्ड वॉर टू की हिस्ट्री पढ़ी होगी और मन लगा के पढ़ी होगी वो लोग इस टर्म को नहीं भूल सकते। टर्म क्या है दोस्त? टर्म है ब्लिट्जक्रीग। इसका मतलब क्या होता था? The lightning war technique. इसका यूज हिटलर ने किया था एलाइड पावर्स के अगेंस्ट। पर दोस्तों आपको जानकर खुशी होगी कि ये टेक्निक हिटलर ने इजाद नहीं करी थी, ये टेक्निक इजाद हुई थी हमारे प्यारे देश भारत में, जब हिटलर के दादा के दादा के दादा के दादा भी पैदा नहीं हुए होंगे। और बॉस ये करने वाला कौन था? ये थे हमारे सम्राट Vikramaditya. आइए जानते हैं कि सम्राट Vikramaditya ने या फिर विक्रम सेन ने इस टेक्निक का यूज कैसे किया। हुआ क्या था? देखो दोस्त, यह है मालवा फोर्ट। मालवा फोर्ट में टोटल फोर्टिफिकेशन था, हर जगह पर, जगह जगह पर शक आर्मी के सोल्जर्स तैनात थे।
अब बॉस Vikramaditya को पता था कि एक तो मिनिस्टर्स ने सपोर्ट ले लिया, जनरल्स ने सपोर्ट ले लिया, अब भाई मेरी आर्मी है तो बहुत छोटी है, तो मैं करूं तो करूं क्या, कैसे कैप्चर करूं। तो बॉस Vikramaditya अपने कुछ सिपाहियों को लगा देते हैं रेकी मिशन पर। बॉस रेकी का आउटकम यह आता है कि Vikramaditya को पता चलता है कि यहाँ का जो शका एम्परर है उज्जैन का, वो निहायत शराबी और अय्याश है, पर साथ ही साथ उसमें एक सॉफ्ट कॉर्नर भी है। इस कारण से वो किसी को अपनी धार्मिक मान्यताओं को कॉम्प्रोमाइज करने के लिए नहीं कहता है और अपना धर्म उन पर नहीं थोपता है। आता है भाई शिवरात्रि का दिन, महाशिवरात्रि, और उज्जैन क्या है, महाकाल की नगरी। अब Vikramaditya डिसाइड करते हैं कि मेरे पास मुट्ठी भर सैनिक हैं और मैं करूंगा तो फोर्ट को कैप्चर करूंगा कैसे, सिक्योरिटी उज्जैन सिटी की बहुत ज्यादा टाइट है। तो अब डिसाइड क्या होता है, Vikramaditya की पूरी आर्मी यहां पर नागा साधुओं के वेश में छोटे छोटे टुकड़ियों में, छोटे छोटे जत्थों में जाएगी और mahakaal mandir के दर्शन करेगी। और mahakaal mandir के दर्शन के बाद में ये लोग हो जाएंगे यूनाइट। और क्योंकि ट्रेडिशनल वेपन्स Vikramaditya के साथ जा नहीं सकते थे, लाइक स्वॉर्ड्स और आपके ये स्पीयर्स और आपके ये तलवार धनुष, ये सारी चीजें जा नहीं सकते थे, तो यहां पर इन लोगों का वेपन बनता है त्रिशूल, यानी कि ट्राइडेंट, जो कि खुद बाबा महादेव का हथियार है। Vikramaditya सेना को नाम देते हैं भैरव सेना। अब होता क्या है भाई, भैरव सेना सिटी के अंदर एंटर कर चुकी है। अब जैसे ये सिटी के अंदर एंटर करते हैं ये भाई, इन्हें कितनी देर लगेगी कि ये फोर्ट में भी एंटर कर जाए, कर गए। और जैसे Vikramaditya फोर्ट के अंदर एंटर करते हैं दोस्त, वैसे ही वहां के शका किंग मॉसेस या फिर मोगा को लात मारकर वहां से निकाल दिया जाता है। और इनफैक्ट कहीं कहीं पर यह भी कहा जाता है कि Vikramaditya ने इनको मार दिया था। और यहां से क्या होता है, होता है Vikramaditya का कोरोनेशन। और दोस्तों वीडियो में एक बात बताना भूल गया, या फिर मैंने पहले कहा भी होगा कि भाई Vikramaditya का असली नाम Vikramaditya नहीं था, वो था टाइटल। इनका असली नाम था विक्रम सेन। इनको Vikramaditya का टाइटल दिया था उज्जैन की प्रजा ने, यानी कि उज्जैन के जो सिटीजन्स थे। और इस टाइटल का मतलब होता था सूर्य जैसा शक्तिशाली, एज पावरफुल एज सन। और ये टाइटल देने का एक रीजन था, वो ये था कि भाई Shakas को हराना कोई आसान बात नहीं थी। It was not just a hard nut to crack, even impossible था बहुत से लोगों के लिए, पर Vikramaditya ने वो कर दिखाया। इवन उनके पूर्वज यानी कि उनके जो दादाजी थे, उनके पिताजी थे, उनके बड़े भाई, वो सब फेल हो गए थे, पर Vikramaditya ने सक्सेस पाई थी Shakas को अपने किंगडम से बाहर निकालने में। और Vikramaditya ने अपनी इस जीत को यादगार बनाने के लिए लॉन्च किया था यहां पर Vikrama Samvat कैलेंडर, जिस पर मॉडर्न डे हिंदू पंचांग आज भी बेस्ड है। तो दोस्तों बढ़ते हैं स्टोरी में आगे। दोस्तों Vikramaditya के बारे में कुछ और फैक्ट्स भी बताता हूं। Vikramaditya वो शुरू से बहुत ज्यादा एम्बिशियस थे और एम्बिशियस किंग Vikramaditya जो थे भाई, वो शकों की हार के बाद उज्जैन तक रुकने वाले नहीं थे, वो बस उनके दिग्विजय का शुरुआत भर था। Vikramaditya कितने एम्बिशियस थे हमें इस बात का प्रूफ इस बात से ही मिल जाता है कि भाई कुछ हिस्टोरियंस की माने तो Vikramaditya का जो एम्पायर था वो पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, साथ ही साथ उस समय के ईरान, इराक और अरेबिया तक फैला हुआ था। वहीं दूसरी तरफ कुछ हिस्ट्री बुक्स और अदर टेक्स्ट के अकॉर्डिंग हम माने तो यहां पर Vikramaditya का जो एम्पायर था उसमें पूरा अरब, Rome, Indonesia, Cambodia, Thailand, Afghanistan, Russia, Tibet, Egypt, Sri Lanka and parts of China वो आते थे। यानी ये सारे के सारे Vikramaditya के एम्पायर के अंडर आते थे। टू कंक्लूड इन नटशेल, सारे हिस्टोरियंस की बात माने और सारे हिस्ट्री टेक्स्ट की बात माने तो Vikramaditya का एम्पायर ऑल इन ऑल इस पूरे शेडेड रीजन के अंडर आता था। ये पूरा शेडेड रीजन जो था वो Vikramaditya के एम्पायर का पार्ट था।
दोस्तों, अभी तक हमने कहानी जानी Vikramaditya के शौर्य, उनकी वीरता, उनके वेलर, उनके कॉन्क्वेस्ट के बारे में, पर एक नजर डालते हैं दोस्तों उनकी पर्सनल लाइफ के ऊपर। तो जहां तक Vikramaditya की पर्सनल लाइफ का सवाल है तो Vikramaditya की पांच पत्नियां थीं, जिनका नाम इस तरह से था: माल्यावती, मदन लेखा, पद्मिनी, छेला, छेलम्मा देवी, जिसमें से मदन लेखा इनकी second but most important queen थी। इवन कह सकते हैं कि राजरानी हुआ करती थी ये। इसके अलावा विक्रमचरित, विनयपाल, विद्योत्मा और वसुंधरा नाम के Vikramaditya के दो बेटे और दो बेटियां भी थे। पत्नी, बेटे, बेटियों से अलग Vikramaditya के दो दोस्त भी थे, जिनका नाम था त्रिविक्रम और वसुमित्र। और इसके अलावा Vikramaditya का कोई दोस्त नहीं था। जरा इमेजिन करके देखिए, उस जमाने में Vikramaditya की दोस्ती यानी दोस्त अपने आप में कोई इंसान राजा से कम नहीं हो सकता था वो। अब दोस्तों लास्ट में आता है Vikramaditya का दरबार। हम सभी ने विक्रम दरबार और उसके नवरत्नों के बारे में टीवी पर देख, पढ़ और सुन रखा होगा, बट इन रियलिटी Vikramaditya के दरबार में नौ नहीं बल्कि तेरह रत्न हुआ करते थे, जिनमें विद्यासिम्हा, धनवंतरी, घटकापड़ा, कालिदास, जिन्होंने भाई यहां पर मेघदूत और अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे ग्रंथ लिखे हैं। उसके अलावा शपंक, शंकु और वरामीर जैसे एस्ट्रोलॉजर, एस्ट्रोनॉमर शामिल थे। कथाश्रित सागर जैसा ग्रंथ लिखने वाले वरारुचि और नीति प्रदीप जैसा नीति शास्त्र लिखने वाले वेताल भट्ट भी शामिल थे। उसके अलावा भाटी, बाहसिंधु, विक्रम शक्ति और चंद्र इनके सेनापति हुआ करते थे। तो ऑल इन ऑल विक्रम दरबार में नौ नहीं बल्कि यहां पर तेरह रत्न हुआ करते थे। तो दोस्तों अभी तक की स्टोरी में हमने एम्परर Vikramaditya की लाइफ के सारे एस्पेक्ट्स को कवर किया। अब लास्ट बट थोड़ा सा डिस्प्यूटेड टॉपिक एक रह जाता है, वो है Vikramaditya का डाउनफॉल। दोस्तों ज्यादातर रेफरेंसेस की माने तो यहां पर यही जानने को मिलता है कि Vikramaditya की जो रेन थी वो लगभग सौ साल की थी। वो सौ साल उन्होंने शासन किया था और वो जब मरे थे तो अपनी नेचुरल डेथ से मरे थे। बट यहां पर एक दूसरा रेफरेंस भी है जो कहता है कि Vikramaditya जो थे वो नेचुरल डेथ से ना मर के वॉर में हारे थे और उनको वीरगति मिली थी और उनको हराने वाले राजा थे सतवाहन किंग शालिवाहन। अब दोस्तों बाकी आपका इस टॉपिक के बारे में क्या कहना है, Vikramaditya यहां पर नेचुरल डेथ से मरे थे या फिर उनको वीरगति मिली थी, इस पूरे टॉपिक के बारे में आप सभी की क्या राय है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलना।